नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pulkit mohan singla। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इस विषय में बात करेंगे कि क्यों आज युवा पीढ़ी का ketu grah खराब है, क्यों आज के यंगस्टर्स का ketu grah खराब है। दोस्तों, ketu grah अपने आप में एक ऐसा ग्रह है जो आदतों से भी, हमारे रहन सहन से भी उसका एक जो पूरा स्वरूप पैदा होता है। और कहीं ना कहीं जो कहते हैं ना कि अगर हम राहु केतु दोनों की बात करें तो दोनों छाया ग्रह ज़रूर हैं, पर इनका प्रभाव बाकी ग्रहों के निस्बत काफ़ी गहरा होता है। ये छाया ग्रह होते हुए भी आपके मजबूत ग्रहों को तबाह करने की शक्ति रखते हैं, खराब करने की शक्ति रखते हैं, उनको डीपली इफेक्ट करने की शक्ति रखते हैं। अगर हम ketu grah की बात करें तो केतु मतलब है लत, केतु मतलब है पागलपन, एक चीज़ के पीछे जो कहते हैं ना कि बिल्कुल ही, अ, सुध-बुध गवा बैठना, किसी को एक जुनून हो जाता है, वो है केतु। कहते हैं ना किसी को एक तरफा प्यार हो गया और उस एक तरफा प्यार में उसने अपने आप को बर्बाद कर लिया। आज के यंगस्टर्स क्या करते हैं, किसी से एक तरफा प्यार हो गया, पूरी अपनी ज़िंदगी लड़की निकाल देती है उस लड़के के प्यार में, और लड़का तो आराम से शादी वादी करके आगे बच्चे पैदा करके आगे अपने घर बसा लेता है, लड़की बैठी रहती है उसके इंतज़ार में, सालों निकल जाते हैं, शादी की उम्र निकल जाती है, माँ बाप रिश्ते दिखाते दिखाते थक जाते हैं और वो लड़की बैठी रह जाती है। बाद में वही लड़की और भी ज़्यादा केतु के बिगड़े रूप का शिकार होती है, यानी कि और भी ज़्यादा चिड़चिड़ा होना, पागलपन करना, हर तरीके का अजीब एबनॉर्मल बिहेवियर करना, क्योंकि एक खुंदक सी चढ़ती है कि भाई मैं रह गई। जब एहसास होता है उस गलती का कि भाई मैं इश्क में किसी की अपनी ज़िंदगी ख़राब कर दी, तब बहुत देर हो चुकी होती है। ऐसा ही लड़कों का भी हाल है, नस काट रहे हैं, कोई फांसी लगा रहा है लड़की के लिए, कोई कुछ कर रहा है, कोई घर छोड़ के भाग रहा है। ये केतु के बिगड़े रूप होते हैं, यानी कि जुनून बर्बाद करने तक, कहते हैं ना फना हो जाना, यानी कि तबाह हो जाना किसी के लिए, ये केतु है। तो केतु किसी भी चीज़ में जाता है तो बहुत डीपली अफेक्ट करता है उसको, और इतना डीपली कि आप सोच भी नहीं सकते। इसलिए जो ये लोग होते हैं जुनून वाले, आप नहीं जानते कुछ भी कर जाते हैं। जो पागलपन होता है वह भी केतु के बिगड़े रूप की निशानी होती है, क्योंकि केतु राहु दोनों ग्रह जो होते हैं ना हमारे, इस हद तक सिक्रेटिवली काम करते हैं कि आप सोच नहीं सकते। इनकी जो कोई कहते हैं ना कोई सीमा नहीं है, किसी भी चीज़ की एंड नहीं है, किसी भी चीज़ का जो भी निष्कर्ष क्या निकलेगा, you can not calculate it, आप उसको ये सोच ही नहीं सकते कौन क्या कर जाएगा। घुन्ना पना, मन में चीज़ें चलते रहना, नासूर पाल के रखना मन में कि अच्छा इसने मेरे साथ ये किया था, सालों साल पल रही है वो बात, एक छोटी सी बात सालों साल पल रही है, पले जा रही है, पले जा रही है, विस्फोटक की तरह वो शरीर के अंदर बिल्कुल तैयार है, जैसे लावा फूटने वाला है, और वो एक दिन फूट जाता है, वो है केतु। तो ऐसे जो लोग होते हैं घुन्ने रहते हैं, चुप रहते हैं, सालों साल निकल जाते हैं, बातों को याद रखते हैं। तूने मेरे साथ ये किया था जवानी में, बचपन में तूने मेरे साथ ये किया था, बुढ़ापे तक याद, इनका केतु खराब होता है। एक ही बात को पकड़ के बैठ जाना और बस पागलपन रखना। अब जो लोग लत के शिकार हो जाते हैं, सपोज सिगरेट की लत लग गई, बीड़ी की लत लग गई, शरीर में कैंसर पनप गया, उससे केतु का बिगड़ा रूप सामने आ गया, पर तब भी लत नहीं छोड़ते जब तक कि अपने आप को पूर्णतः शरीर को बर्बाद नहीं कर लेते। इसी तरह शराबी है, लिवर फेल हो गया, किडनी डैमेज हो गई, तब भी शराब पीता ही जाता है। मीट मांस खाने वाला हो गया, प्रोटीन शरीर में बहुत हाई हो गया, हृदय में वसा जमा हो गई, फैट जमा हो गया, बाईपास सर्जरी हो गई, उसके बाद भी चिकन खाना ही खाना है। केतु का बिगड़ा रूप होता है कि आप जानते हो कि ये चीज़ आपको बर्बाद कर देगी, तब भी आप बर्बाद होने के लिए तैयार होते हो, क्योंकि आप उस चीज़ को नहीं छोड़ सकते। वो डायलॉग है ना एक फिल्म का मशहूर कि मेरे इतने करीब भी मत आओ कि मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी। वो कहता है मैं बर्बाद होना चाहता हूँ। तो वही वाले हाल हैं केतु खराब पीड़ित लोगों के। इनको पता होता है, ऐसा नहीं होता कि इनको नहीं पता होता कि जो ये कर रहे हैं उससे इनको बर्बादी आएगी, इससे उनको नुकसान होगा, पर ये उसकी ग्रेविटी को नहीं समझ पाते, उसकी टाइमिंग को नहीं समझ पाते, उसकी रियलिटी को नहीं समझ पाते। They live in reality without assuming that there is reality. वो अपने आप को, ये एक उस बिल्ली की तरह है जो खतरा आ रहा है और उसने मिट्टी में अपना सर घुसा रखा है सोच के कि खतरा नहीं दिखाई दे रहा, तो इसका मतलब खतरा है ही नहीं। ये वो बिल्ली है जो आंख मीच लेती है पर सामने आए खतरे को नहीं देख पाती, क्योंकि आंख मीच के सोचती है कि खतरा चला गया, जबकि खतरा वहीं होता है। तो ये केतु के बुरे लक्षण होते हैं। अब आप कोई भी लड़की होगी जो किसी के लड़के के प्यार में पागल होगी, आप समझाओगे बेटा तेरे लिए नहीं है, तेरे लायक नहीं है, तेरी जो है क्लास का नहीं है, तेरी कास्ट का नहीं है, तेरे रिलीजन का नहीं है, या तेरी हैसियत का नहीं है, तुझे नहीं खुश रखेगा। नहीं, नहीं पापा, डिसीजन तो एक बार ही होता है, वो हो चुका है, डिसीजन तो नहीं बदल सकता, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए। उसे कुछ नेगेटिव पता भी लग जाएगा ना उस लड़के के बारे में, तो भी वो डिसीजन नहीं बदलेगी। ये है केतु का बिगड़ा स्वरूप, पागलपन, जुनून।
ओवर जो ज़िद्दी होते हैं कि मैंने ये चीज़ करनी है, झूले पे चढ़ना है तो चढ़ना है, चाहे झूला टूटने की कगार पे हो, पर एक बार ही चढ़ के ज़रूर देखना है। उसके बाद इसका और बिगड़ा स्वरूप आता है कि जब आपके साथ कोई ट्रेजेडी हो जाती है, सपोज़ किसी को किसी से एक तरफा प्यार में किसी ने ज़िंदगी ख़राब कर ली, अब आप ज़िंदगी उसकी संवारने की कोशिश कर रहे हो तो भी वो नहीं संवारना चाहता। किसी के कोई बीमारी हो गई किसी पदार्थ के सेवन से, शराब से, सिगरेट से, मांस से, मीट या कैंसर हो गया कोई मीट मांस के सेवन से या किसी भी चीज़ से डिटेक्ट हो गया या कोई अन्य बीमारी डिटेक्ट हो गई, तब भी उस हरकत को नहीं छोड़ेंगे, स्टिल दे विल डू. इसके अलावा हर तरीके का जो स्वभाव ऐसा हो जाना कि आप जिसको यकीन नहीं कर सकते, मतलब आउट ऑफ दैट पर्सनालिटी कि भाई हमारा बंदा इतना क्रूर कैसे हो सकता है। जो क्रूएलिटी की हद होती है ये केतु पार करवाता है। आपने देखा होगा बहुत से क्राइम आपको सुनने मिलते हैं कि शरीर के हाथ पैर काट दिए, टुकड़े कर दिए, ऐसे बहुत केसेस सुनने मिलते हैं ना कि किसी ने, आपने देखा होगा क्राइम सीरियल्स में भी और न्यूज़ में भी, और ऐसे बहुत से केसेस आते हैं कि किसी को मारा फिर उसके टुकड़े कर दिए, बैग्स में भर दिए, फेंक के आए या फ्रिज में रख लिए, इस तरीके की बहुत डरावने केसेस आते हैं। ये केतु का बिगड़ा रूप होता है, एक्सट्रीम क्रूएलिटी, मतलब जिसकी कोई हद ना हो। और ये जो केतु है ये इतना मिस्टीरियस होता है that you can not determine कि आगे क्या बंदा करेगा। तो इस तरीके के जो लोग होते हैं, जो क्रूर किस्म के होते हैं, ज़िद्दी होते हैं, जो ढीठ होते हैं, जो जो मर्जी आए ठान ले उसको करके रहते हैं, वो गलत जा रहे हों तो भी नहीं किसी की मानते, पेरेंट्स के नहीं मानते। घर में बच्चे आजकल के यंगस्टर जो मैक्सिमम सिगरेट में, शराब में, मीट मांस में, अंडा में, जिनके घर में आज तक लहसुन नहीं आई वो बच्चे बाहर जाके मीट पाड़ रहे होते हैं, चाहे बॉडी बनाने के लिए कह लो, चाहे किसी भी रीज़न से कह लो, इश्कबाजी में पड़ जाते हैं एक तरफा प्यार में। पेरेंट्स ने एक स्पेसिफिक हिदायत दे रखी है कि आपने इस जगह पे या इस उसमें नहीं करना, तो भी उसी में जाके करते हैं। ये केतु का नेगेटिव रूप होता है। जो कहा है उसका उलट करना, चाहे बर्बादी की इंतहा हो जाए। क्रूएलिटी, क्राइम करने में झिझकना नहीं, किसी को भी मार देना, किसी के ऊपर हाथ चला देना, पैर चला देना, किसी को भी गाड़ी से कुचल देना, किसी के साथ भी वारदात कर देना, ये केतु के बिगड़े रूप होते हैं। और आज के टाइम में मैक्सिमम यंगस्टर्स यही कर रहे हैं, अपने आप को बर्बादी की तरफ लेके जा रहे हैं। और जब रियलाइजेशन होती है तो वो बंदा फिर चीखता है, रोकता है, पुकारता है, मदद माँगता है, हाथ पैर जोड़ता है, सर पटकता है कि ये तूने क्या कर दिया, उसको समझ ही नहीं आता। एंड फिर अगेन अगर उसको मौका मिले, he will do it again, दोबारा वही प्रवृत्ति अपनाएगा।
तो ये केतु के बिल्कुल नेगेटिव स्वरूप होते हैं। मैटर नहीं करता केतु कहाँ प्लेस्ड है आपकी कुंडली में, जिस भी घर में प्लेस्ड होगा उससे रिलेटेड ये चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। सपोज मैरिज के घर में प्लेस्ड है, क्यों लोग सेवेंथ हाउस में जब केतु होता है तो मैरिज उस बंदे की इजीली नहीं हो पाती है। क्यों नहीं हो पाती है? क्योंकि एक डर बना रहता है सातवें घर के केतु का कि मिस्टीरियस, कुछ भी छुपाने की शक्ति, बड़ी से बड़ी बातें और सीक्रेट्स हजम करने की पावर आ जाती है। सपोज किसी कोई लड़के के केतु है सातवें में, और ऐसा अक्सर देखने को मिलता है, I am not saying to everyone कि सारे ही ऐसे होंगे, पर मैक्सिमम कुंडलियों में मैक्सिमम लोगों की अगर पर्सनल लाइफ को एनालाइज किया जाए तो उनकी एक सीक्रेटिव अनदर लाइफ भी चल रही होती है। सपोज किसी का सातवें में केतु है, उसने पहली कोई और बीवी भी रखी हुई है और उसके बावजूद भी शादी करने के लिए घूम रहा है, या उसने लिविंग रिलेशनशिप रखी हुई है, ये बात छुपा रखी है, या वो होमोसेक्सुअलिटी में है पर शादी कर रहा है किसी लड़की से दहेज के लिए या पेरेंट्स के प्रेशर में, या इम्पोर्टेंसी है, वो बात छुपा रखी है, क्योंकि केतु इटसेल्फ एक नपुंसक ग्रह होता है। इसके अलावा क्या पता एक म-, जो है मन में स्वभाव जो क्रूरता वाला है वो स्पाउस पे बाद में निकल रहा है, पत्नी को मार रहा है, पीट रहा है, गाली गलौज कर रहा है, एक्सट्रीम क्रूएल्टी से उसके साथ पेश आ रहा है। तो ये क्या एप्रीहेंशन ऐसे होते हैं केतु क्योंकि पाप ग्रह है। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे मैं समझाने के लिए आपको कह रहा हूँ, जैसे शादी वाले घर में सातवें में आ गया तो ही आधे से ज़्यादा लोग घबरा जाते हैं। खासकर लड़के की कुंडली में आ गया तो तो घबराते ही घबराते हैं लड़की वाले कि हमारी लड़की को कहीं ये मारे पीटे ना, कहीं उसके साथ कोई क्रूरता ना कर दे, कहीं इसकी पहले से ही कोई शादी ना हो रखी हो, कहीं पहले से ही कोई रिलेशन ना हो रखा हो। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें निकल के आती हैं। एंड मैक्सिमम केसेस में कोई ना कोई बात, कोई ना कोई सीक्रेट, कोई ना कोई दबी हुई गलत बात बाद में उजागर होती ही होती है, क्योंकि एक टेंडेंसी बन जाती है ऑफ that person कि वो वैसा करता है। बहुत रेयर लोग होते हैं जिनकी कुंडली में ये पापी ग्रह भी शुभ परिणाम देते हैं। मैं यहाँ दोनों की बात कर रहा हूँ, राहु केतु की, पर मेनली अगर जैसे हम आज की वीडियो की बात करें केतु की, तो बहुत कम कुंडलियाँ ऐसी होती हैं जहाँ वो फेवर देता है, अदरवाइज मैक्सिमम कुंडलीज में बुरा ही होता है। एंड जो बंदा होता है ना, वो उस बुराई को ओढ़ लेता है, उस पर्सनालिटी को ओढ़ लेता है, एंड वो उसको अपना हिस्सा बना लेता है और वैसे ही एक्ट करता है।
एक केस आया था मेरे पास जहाँ पे वो आदमी अपनी बीवी को सुबह उठते के साथ ही थप्पड़ मार के उठाता था, चाटे मार के उठाता था। And he was kept on doing it again and again. उसने अपनी, ये कह लो कि अपनी पूरी मैरिड लाइफ में वो प्रैक्टिस जारी रखी, जस्ट because उसको पसंद नहीं था कि उसकी बीवी छोटे कद की है। सो यहाँ पे केतु का एक बिगड़ा रूप सामने क्या आया? पहली चीज़ एग्रेशन एंड क्रुएलिटी। कोई सो रहा है, सोते हुए को आप थप्पड़ मार के उठा रहे हो, that is extreme cruelty. Second चीज़, एक जुनून पागलपन, मुझे तो लंबी बीवी चाहिए, ये तो छोटी है, तो उस क्रूरता में, उसके एवेज में आप रोज़ उसको मार रहे हो। उसकी कोई गलती नहीं। She is cooking food for you, she is doing all the things in her house, वो जो भी आपके घर के काम है वो कर रही है, आपको शारीरिक सुख दे रही है, आपके बच्चे पैदा कर रही है, आपका घर चला रही है, सब ज़ीरो, बस सिर्फ एक खुंदक की ये गिट्ठी है, मुझे लंबी क्यों नहीं मिली, सिर्फ इस बात पे चाटे मार के उठाता था। तो वो एक्सट्रीम केतु का बिगड़ा रूप बना रहा। बाद में उस औरत ने छोड़ दिया उसको, कौन कब तक मार खाएगा। तो रियलाइजेशन कब हुई उस आदमी को? लेट, जब वो बुढ़ापे की दहलीज पर पहुंच गया, and now he is alone, उसके पास कोई भी नहीं है। तब उसको उस गलतियों का एहसास हुआ, पर इट वाज टू लेट। अब वो पुराना टाइम वापस नहीं आ सकता, क्योंकि जो घाव इतने गहरे होते हैं जो भरे नहीं जा सकते, वो नासूर बन जाते हैं। तो केतु के जो बिगड़े हुए लोग होते हैं, इनके साथ यही होता है। ये घाव ऐसे दे देते हैं कि अगर जब इनको रियलाइज़ होता है, और ये घाव अपने दूसरों को ही नहीं खुद को भी अपनी हरकतों से, और जब इनको रियलाइज़ होता है तो इतनी देर हो जाती है कि वो घाव भरे नहीं जा सकते। अब फॉर एग्जांपल किसी लड़के ने या किसी लड़की ने अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर ली किसी के इश्क में, बैठे बैठे वो चालीस साल की हो गई, पैंतालीस की हो गई, प्यार में किसी के लड़के की तो शादी हो गई, उसके बच्चे बड़े बड़े हो गए। अब अगर वो शादी करने चलती है पैंतालीस की उम्र में, तो उसको वो जवान पच्चीस छब्बीस साल का तो लड़का मिलेगा नहीं। उसको या तो अधेड़ उम्र का आदमी मिलेगा, या बच्चे वाला मिलेगा, या विडोवर मिलेगा। उसके मन का तो मीत नहीं मिलेगा ना। मतलब अगर एक मिनट के लिए उसने एक लेवल बना रखा था कि भाई इस तरीके का लड़का मुझे चाहिए, तो वो तो आउट ऑफ द क्वेश्चन है ना। फिर तो उसको कॉम्प्रोमाइज़ ही करना है जो मिल रहा है। अदरवाइज़ जो सिंगल रही है वो एक अपने आप में सज़ा तो रहेगी रहेगी। तो यहाँ पे बिगाड़ इतना लोग ये देते हैं अपने कर्मों से सब कुछ कि फिर ठीक नहीं हो पाता। अब फॉर एग्जांपल कोई कहीं पे यार दोस्त के लिए झगड़ा करने चला गया, यार दोस्त जवानी में बड़ा जोश होता है, कॉलेज में किसी लड़के को पीट दो, कहीं किसी लड़की के लिए हाथापाई कर ली, वो कर ली, उसमें सामने वाले को कुछ हो गया, आपका लेना देना नहीं था, पर बस यारी दोस्ती निभाने के लिए आप भी पहुंच गए जी क्राइम करने, क्राइम में वहाँ पहुंच गए।
झगड़ा किसी और का, पंगा किसी और का, लफड़ा किसी और का, फंस गए आप, क्योंकि आप यारी दोस्ती निभाने गए और आपका हो गया जी काम खराब, आपके खिलाफ हो गया एक्शन। तो ये केतु का बिगड़ा स्वरूप होता है। मतलब आपको इस बात को समझना होगा कि आपको हर तरीके की उस हरकतों से दूर रहना होगा अगर आपको इस केतु को नहीं एक्टिव करना। पहला मीट, मांस, अंडा, शराब, मछली, इनसे आपको दूर रहना है। दूसरा गुटखा पान, जिस जो जैसे राहु के, क्योंकि राहु और केतु अपने आप में एक ऐसे इनका यूँ कह लीजिए कि कॉम्बिनेशन चलता है कि जूता और मोज़ा, मतलब जो एक दूसरे के बगैर रह नहीं सकते। एंड you know अगर केतु किसी भी चीज़ को डिले कर रहा है तो राहु उस परिणाम को फास्ट कर देता है। तो ये दोनों चीज़ें एक मतलब equally parallelly they work together in a very coordinated way, दोनों इकट्ठे काम करती हैं किसी की भी कुंडली में, because alignation बिल्कुल सामने होती है। अगर फॉर एग्जांपल केतु सातवें में है तो राहु ऑटोमेटिकली फर्स्ट हाउस में यानी कि लगन चार्ट में पहुँच जाएगा, और फर्स्ट हाउस में पहुँचते ही दोनों एक दूसरे को अफेक्ट करेंगे और आपस में ही ऐसे कोऑर्डिनेशन में काम करेंगे कि इंसान गफलत की स्थिति में पड़ जाएगा। तो इसलिए किसी भी तरीके की मीट, मांस, अंडा, शराब, मछली की लत से दूर रहें, गुटखे, पान, तंबाकू, इन सब की लत से दूर रहें। स्पेशली अगर ये बीमारी पैदा करते हैं या आप जानते हैं, और जब बीमारी अगर पैदा हो जाए तो, तो कम्प्लीटली तौबा कर लें। किसी के भी झगड़े से दूर रहें, कोई भी कलेश में, झगड़े में अपने आप को इन्वॉल्व ना करें। किसी भी तरीके की एक तरफा प्यार में अपनी ज़िंदगी ना बर्बाद करें। कोई मिल गया ठीक है, नहीं मिल गया अपनी अस्तित्व में जाओ, कोई नया मिल जाएगा या नहीं मिल जाएगी। लड़कों की कमी नहीं, लड़कियों की कमी नहीं, और इसीलिए किसी से भी ये फिल्मों वाला प्यार ना करें। फिल्म वालों ने तो नोट बनाने हैं, आपको बेवकूफ़ बनाना है, प्यार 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 के गाने बजाने हैं, सब बकवास है। सिर्फ और सिर्फ ज़िंदगी बर्बाद करते हैं ये लोग टीवी में दिखा के कि माँ बाप से बगावत हो रही है, यूँ हो रहा है, वो हो रहा है, सब बकवास ये दिखाते हैं कि बाद में सम्मान जाएंगे, ये करेंगे। असल ज़िंदगी में ज़िंदगियाँ, घर सब बर्बाद हो जाते हैं। इसलिए अपने माँ बाप की तरफ देखो, अपनी फैमिली की तरफ देखो। इसके अलावा केतु इफेक्ट हो जाता है आपके अगर आप फैमिली ट्रेडिशंस और रिलीजियस माइंडसेट को ख़त्म करते हो तो। बहुत आज के यंगस्टर्स क्या करते हैं, पूजा पाठ नहीं करते, उन्हें भगवान के बारे में नहीं पता, गायत्री मंत्र तक नहीं पता, मंदिर में जोत तक नहीं जलाते, मंदिर भी नहीं जाते, रो रो के जाते हैं। अगर माँ बाप ज़बरदस्ती ले गए तो गए, अदरवाइज़ नहीं।
तो अगर आप रिलीजियसली अलग हो रहे हो भगवान से, नास्तिक पने की तरफ जा रहे हो, वो भी केतु की नेगेटिव की निशानी होती है। देखो, जो भी हमारा फेथ है, जिस भी उसमें हम पैदा हुए हैं, that faith belongs to us. और अगर हम एक मिनट के लिए हमें कोई भी, हम ओवर लॉजिकल भी हैं, प्रैक्टिकल भी हैं, या ज़्यादा हम साइंस के भक्त भी हैं, तो भी हमें अपना उस बिलीफ को नहीं छोड़ना चाहिए। क्योंकि because at the end of the day कोई ना कोई शक्ति तो इस पूरी दुनिया को चला ही रही है कि जो इतना बैलेंस बना हुआ है कि पृथ्वी अपनी ही जगह पे घूम रही है, कोई भी प्लैनेट हमारी पृथ्वी से टकरा नहीं रहा, सूरज अपने आप टाइम से सुबह आ रहा है और उसके बाद रात भी हो रही है, चंद्रमा भी आ रहा है, हर चीज़ जो है अपने पूरे सिस्टम से चल रही है, जैसे किसी ने उसको डायरेक्ट किया हो कि ये तुमने करना है। तो ऑब्वियस सी बात है that something is there. बिना जो कहते हैं ना चिंगारी के आग नहीं उठती, कोई ना कोई चीज़ है जो इस पूरे ब्रह्मांड को चला रही है, वो एक शक्ति है और हम भी उसी का हिस्सा है जब ये पूरी दुनिया कायनात चल रही है। तो अगर हमारा बिलीफ सिस्टम हमारे रिलीजन का किसी चीज़ में है तो we should believe on it. हमें हिंसा नहीं करनी किसी के साथ, पर ये भगवान पे भरोसा ज़रूर रखना। अगर आप बिल्कुल भी भगवान पे भरोसा नहीं रखते, कंप्लीटली नास्तिक होके रहते हो, ज़रा भी पूजा पाठ में आप मन नहीं लगाते, तो आपका केतु ऑटोमेटिकली नेगेटिव हो जाएगा, ऑटोमेटिकली आपको बुरे रिजल्ट्स देगा। तो केतु का एक तो सबसे बड़ा उपाय ये है कि आप रेगुलरली धार्मिक जगहों पे, रिलीजियस प्लेसेस पे जाना शुरू करो। आप मंदिर जाते हो तो रोज़ जाओ, रोज़ नहीं जा सकते हफ्ते में दो तीन बार ही चले जाओ, पर भगवान में विश्वास रखो। इसके अलावा जो लोग माँ दुर्गा की उपासना कर सकते हैं या माँ काली की उपासना कर सकते हैं, वो अपने आप में सर्वोत्तम उपाय है। माँ काली या माँ दुर्गा की उपासना कीजिए, जितनी कर सकते हो कीजिए। उनका जगराते कराइए, उनकी माँ दुर्गा का जगराता कराइए घर में, माँ काली की जो है उपासना कीजिए, माँ दुर्गा की चौकी रखवाइए और रेगुलरली माँ काली की पूजा करते रहिए। नवारण मंत्र कर लीजिए, ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, हर तरीके से लाभ होगा। मेरी धुनी जलाते वक्त नवारण मंत्र कर लीजिए, या माँ काली का पाठ कर लीजिए, या माँ दुर्गा का पाठ कर लीजिए, या दुर्गा सप्तशती का पाठ कर लीजिए। अपने आप आप देखेंगे आपका केतु बैलेंस्ड होने लगेगा, उसके नेगेटिव परिणाम जो हैं वो कम होने लगेंगे। और बाकी हमेशा इस बात को ध्यान रखिए कि हमें कोई भी चीज़ क्रुएल्टी से नहीं करनी, कभी भी क्रुएल्टी को नहीं अपनाना। कोई भी बात है, कोई भी मसला है, कोई भी डिसलाइकिंग है, कोई भी कारण है, कोई भी चीज़ है, हमने बातचीत से, शांति से किसी भी चीज़ का हल निकालना है। झगड़े से, मारपीट से, क्रूअल तरीके से बात करके या क्रूएल्टी फिजिकली किसी के ऊपर अपनाने से सिर्फ बर्बादी आएगी, हमारे कर्म खराब होंगे, वो हमें नहीं करना। और उसी से केतु एक्टिवेट होता है। हमने वो कारण करना ही नहीं है, वो अटेम्प्ट करना ही नहीं है। हमने प्यार से, बातचीत से हर चीज़ का सोल्यूशन निकालना है और वही हमें ह्यूमन बनाता है।
और केतु क्या होता है कि जब बंदे क्रूअल बन जाते हैं तो विकृति बढ़ जाती है, वो हमें नहीं करना। हमें सही रास्ते पे चलना है और ईश्वर से डर के चलना है। यहाँ पे हमें क्राइम करते वक्त, कोई गलत करते वक्त अगर कोई नहीं देख रहा तो ईश्वर देख रहा है और हमारा चेतन मन देख रहा है, जो हमें अपने आप हमारे कर्मों की सज़ा दे देगा। इसलिए अवचेतन मन से डरो, कर्मों की सज़ा जो भोगनी पड़ेगी उससे डरो और ईश्वर के न्याय से डरो, और अपने आप आप देखेंगे आपका केतु बेहतर होता जाएगा। बाकी फिर भी आपका कोई भी घर में बच्चा है जिसका स्वभाव बहुत क्रूर है, झगड़ालू है, या कोई भी आपके पेरेंट हैं, पिता हैं, उनका स्वभाव बुरा है, माता का है या किसी का भी है घर में, तो उन्हें आप हमारा shermukhi silver kada ज़रूर पहनाओ। केतु शांत होने लगेगा, उनका गुस्सा आना ख़त्म हो जाएगा, हर तरीके से जो माइंड है वो स्टेबल होता चला जाएगा। ये ketu grah को बहुत तेज़ी से शांत करेगा। हालांकि ये rahu, ketu, Mangal, shani, Chandra इन सभी को शांत कर देता है, पर केतु की अगर हम बात करें जैसे आज की वीडियो में, तो इस पर भी बहुत ही ज़बरदस्त असर देखने को मिलता है। उसके अलावा रेगुलरली आप धुनी हमारी जलाइए, माँ काली का नाम लेके super special extra घर में जलाते रहिए, या माँ दुर्गा का पाठ करते वक्त जलाते रहिए, अपने आप सभी कार्य आपके सिद्ध होंगे, परेशानियां दूर होंगी। और रिलीजियस रहिए, स्पिरिचुअल रहिए, भगवान में भरोसा रखिए, हर चीज़ अपने टाइम पे हो जाएगी। और किसी से भी बेवजह मत उलझिए, किसी से भी झगड़े में मत पड़िए। शांति से बड़ा दान कोई नहीं, शांति से बड़ी चीज़ कोई नहीं। शांति से प्यार से हर चीज़ को सॉल्यूशन हर एक को निकालने की कोशिश कीजिए। तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए। अगर आप कड़ा मंगाना चाहते हैं shermukhi अभिमंत्रित silver kada, चाहे आप जेंट्स हैं चाहे महिला हैं, तो आप ज़रूर मंगाइए। आपके rahu, ketu, Mangal, shani, Chandra ग्रह अपने आप ठीक होने लगेंगे। आपको सिंपली mobile number 8130331007 पे संपर्क करना है। नंबर दोबारा बोल रहा हूँ, 8130331007। आप धुनी भी मंगा सकते हैं, super special extra घर में जलाइए, अमेजिंग रिजल्ट आएंगे। काम ऐसे बनेंगे कि जो इतने सालों से अटके हुए थे। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं हूं आपका दोस्त Pulkit mohan singla।